आज का ये मेरा अनोखा वीडियो देख करके आप भी हो जाएंगे हैरान, क्योंकि भाई मैं बनाने वाली हूँ समोसे, वो भी बिना तले यानी उबाल करके। उसके बाद मैं दूंगी इन्हें तंदूरी टच। और Cooking की हिस्ट्री में शायद ही आज से पहले किसी ने समोसे इस तरीके से बनाए होंगे। और कंप्रोमाइज़ नहीं है भाई टेस्ट में, इनफैक्ट ये ज़्यादा टेस्टी हैं फ्राइड समोसों से। और सच मानिए अगर मेरा ये वीडियो वायरल हो गया ना तो फिर आज के बाद मार्केट में दो तरीके के समोसे मिलेंगे, एक तो फ्राइड जो कि होते ही हैं, दूसरा ये वाले बॉइल्ड वाले, या आप कह लीजिए इन्हें तंदूरी समोसे। और बनाना इतना सिंपल है ना कि बस आप देखते ही खुश हो जाएंगे। और जैसे कि इन्हें हमने बनाया बिना तले, तो आप पेट भर के जितना मन करे उतना खा सकते हैं, वो भी बेझिझक।
नमस्कार, आप सभी का कान्ता के चैनल Taste of Indians में बहुत बहुत स्वागत है।
तो भाई बॉइल्ड समोसे बनाने के लिए सबसे पहले हम करेंगे स्टफिंग की तैयारी, जैसे कि अक्सर होती है, है ना, समोसे बनाने से पहले। तो गैस के ऊपर मैंने रख लिया है पैन और अब मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा तेल, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा, क्योंकि अगर ज़्यादा तेल लेंगे ना तो उससे क्या होगा, स्टफिंग पिसलेगी और वो फिर टूट भी जाता है समोसा, तो ऐसे नहीं करना। उसके बाद हमने लिया यहाँ पर साबुत धनिया और ये है लगभग एक चम्मच, जिसे कि मैंने कर लिया है क्रश, तो इसे ऐड कर लेंगे। और जैसे ही ये फ्राई हो जाएगा भाई तो हम क्या करेंगे, इसके बाद लेंगे दो बड़े साइज के प्याज और दो कटी हुई हरी मिर्चें और इन्हें कर लेंगे ऐड। क्योंकि भाई मैंने लिए हैं छः उबले हुए आलू, तो इसलिए मैं यहाँ पर दो बड़े साइज के प्याज ले रही हूँ। आप कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो बस जी इन्हें मिक्स करने के बाद हम ऐड कर लेंगे कुछ मसाले, जिनमें कि मैं ले रही हूँ आधा चम्मच नमक, आधे चम्मच से कम लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच से भी कम है ये हल्दी पाउडर, एक चम्मच भर करके धनिया पाउडर, आधा चम्मच सब्जी मसाला और आधा चम्मच मैं ले रही हूँ किचन किंग। बस जी इन सभी मसालों को हम लो फ्लेम में क्या करेंगे, अच्छे से दो मिनट तक सोटे कर लेंगे, यानी प्याज के साथ। और दो मिनट बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर ऐड कर लेंगे उबले हुए आलू, जो कि छः हैं गिनती में, जैसे कि मैं दोबारा बता रही हूँ। और इन्हें मैंने बारीक बारीक कर, करा हुआ है कट, आप चाहे तो मैश करके भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मुझे ना चंक्स अच्छे लगते हैं, यानी छोटे छोटे अगर ये आते हैं ना पीसेस उसके आलू के, तो मुझे बहुत पसंद है। तो खैर वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चाहे तो मैश कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पर जब मैं यहाँ पर इन्हें मिक्स कर रही हूँ तो मैश भी कर रही हूँ साथ में, ताकि वो मैश भी हो जाए और कुछ छोटे छोटे इसके अंदर आलू के पीसेस भी रहें, क्योंकि उससे टेस्ट बहुत ही लाजवाब आता है भी समोसों में। तो बस यहाँ पर अच्छे से हमने स्टफिंग कर ली है तैयार। तो मैंने गैस को कर दिया बंद। और ये देखिए जी मैं आपको स्टफिंग दिखा रही हूँ नज़दीक से, क्योंकि अगर स्टफिंग टेस्टी नहीं होगी ना तो जो भी रेसिपी हम बना रहे हैं वो टेस्टी कभी भी नहीं बन सकती। तो हमने निकाल लिया है इसे एक थाली में और इसे होने देंगे हम ठंडा। इस बीच हम करते हैं आगे की तैयारी। तो मैंने ले लिया है यहाँ पर लगभग दो कटोरी आटा, गेहूं का आटा। भाई हम बना रहे हैं हेल्दी तरीके से हेल्दी समोसे, तो मैं मैदा नहीं ले रही हूँ, मैं ले रही हूँ यहाँ पर आटा, गेहूं का आटा। बहुत ही लाजवाब बनते हैं इसे समोसे। तो मैंने ऐड कर लिया थोड़ा सा नमक और साथ में एक चम्मच अजवाइन। हालांकि हम यहाँ पर तल के नहीं बना रहे हैं, लेकिन अजवाइन का टेस्ट बहुत ही लाजवाब होता है, है ना।
तो बस हम यहाँ पर अब क्या कर रहे हैं कि मोइन मिला रहे हैं, यानी रिफाइंड तेल। तो पहले मैंने मिलाया चार चम्मच, इन्हें अच्छे से कर लिया मिक्स और फिर से मैं चार चम्मच तेल और ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो इससे ज़्यादा तेल ऐड कर सकते हैं, लगभग बारह चम्मच आप ऐड कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम इन्हें बॉयल करके बना रहे हैं तो भाई हम बिल्कुल भी तेल ऐड नहीं करेंगे, नहीं भाई, हमें इसकी कवरिंग बनानी है एकदम मस्त और मज़ेदार। तो ये देखिए मैं बाइंड कर रही हूँ तो एकदम हो जा रहा है ना, बहुत ज़्यादा तेल मैंने नहीं डाला, ये आपने देखा ही है। जैसे कि ये दो कटोरी भर करके गेहूं का आटा है जबकि। तो अब हम क्या करेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट लेंगे यानी पानी, और ये पानी है गुनगुने पानी से ज़्यादा गर्म। ऐसा ना हो कि आपका हाथ जले, बस इतना लीजिए कि गुनगुने पानी से थोड़ा ज़्यादा गर्म हो। थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और यहाँ पर एक फर्स्ट क्लास टाइट सा डो तैयार कर लेंगे, जैसा कि हम पूड़ियों के लिए करते हैं। वो किस लिए? वो इसलिए ताकि जब हम यहाँ पर बेले ना तो आराम से बिल जाए, बिना सूखा आटा लगाए। तो चलिए जी, अब हमने यहाँ फर्स्ट क्लास आटा तो कर लिया तैयार, अब करते हैं नेक्स्ट तैयारी। तो मैंने ले ली एक बड़ी सी लोई। ध्यान रखिएगा लोई थोड़ी बड़ी लेनी है, क्योंकि हम जो आउटर शेल बनाएंगे समोसों का वो पतला नहीं होना चाहिए, वरना वो फट जाएगा। तो मैंने यहाँ पर मोटी सी लोई ली, इसे अच्छे से मल लिया और अब मैं इसे बेल रही हूँ। तो मैं इसे बेलूंगी ओवल शेप में, यानी थोड़ा सा लंबाई में। उससे क्या होता है ना, ये देखिए कि जब हम समोसे के अंदर फिलिंग को भरते हैं ना तो फिलिंग जो है वो ज़्यादा जाती है, यानी स्टफिंग ज़्यादा अच्छे से भर जाती है, क्योंकि डेप्थ इसकी अच्छी खासी होती है, गहराई ज़्यादा होती है, तो स्टफिंग भी अच्छी खासी आ जाती है। तो देखिए मैंने बीचों बीच कट लगा लिया, दो हिस्से कर लिए हैं और पानी ले लिया है। और राइट साइड में मैं आधे हिस्से में लगा रही हूँ पानी, सिर्फ आधे हिस्से में राइट में। और लेफ्ट साइड को मैं क्या करूँगी, सबसे पहले उठाऊंगी, ये देखिए जी ये, और राइट साइड को उसके ऊपर हम इस तरीके से रख देंगे ताकि जो हमने पानी लगाया है उसकी हेल्प से ये चिपक जाए। ये देखिए जी, और राइट हैंड से मैंने कोन को ऊपर से कॉर्नर से पकड़ा हुआ है हवा में, और लेफ्ट साइड से मैं इसे प्रेस कर रही हूँ। फर्स्ट क्लास हमारा जो ये है ना कोन बन करके हो गया तैयार। ये देखिए जी, खुलना नहीं चाहिए, ध्यान रहिए, अगर खुल गया ना तो फिर तो सारा काम हो जाएगा खराब। तो देखिए फर्स्ट क्लास जब कोन तैयार हो गया तो हम इसके अंदर भर रहे हैं अब आलू की अपनी स्टफिंग। और भाई मैं स्टफिंग ना अच्छे से भरती हूँ, क्योंकि भाई जब तक स्टफिंग के मज़े नहीं आएंगे तो फिर जो भी हम रेसिपी बना रहे हैं उसको खाने में कहाँ मजा आएगा भला। तो स्टफिंग की देखो मुझे जगह लग रही है और है तो मैं और भर रही हूँ, यानी ढेर सारी स्टफिंग डाल करके मैं बना रही हूँ ये मज़ेदार समोसे। तो अब यहाँ पर अच्छे से मैंने स्टफिंग भर ली है, तो हम क्या करेंगे, पानी का हाथ लगाएंगे, यानी एक फिंगर में पानी टच करेंगे और समोसे की बैक साइड जो है ना ये कवरिंग की बैक साइड में पानी लगाएंगे, आगे की तरफ नहीं लगाएंगे, कोई ज़रूरत नहीं है। बस बैक साइड में देखिए मैं पानी लगा रही हूँ आपके सामने, ये देखिए जी। और थोड़ा सा इसको रगड़ लेंगे ताकि वो ना ऐसा हो जाए कि चिपक जाए। और बीच वाले हिस्से को अगली साइड जो है उसके बीच वाले हिस्से को उठा के मैंने बैक साइड में चिपका दिया। और लेफ्ट साइड से देखिए मैं किस तरीके से फ्रंट साइड के हिस्से को उठा करके उसे एक तरह से प्लेट्स बना करके लगा रही हूँ, है ना। ये देखिए जी, क्लियर आपको दिख रहा होगा कि फ्रंट साइड का हिस्सा हमने उठाना है, बस उसको एक प्लेट का रूप देना है, जैसे हम साड़ी की प्लेट्स बांधते हैं ना अपनी, सेम उसी तरीके से। ये देखिए जी, प्रेस कर दिया जी। फर्स्ट क्लास हमारा यहाँ पर समोसे की शेप हो गई है तैयार। ये देखिए जी, है ना कितना आसान। हालांकि फ्राइड समोसे मैं अपने चैनल में कई बार अपलोड कर चुकी हूँ, बड़े साइज के भी छोटे साइज के भी, लेकिन फर्स्ट टाइम अपनी लाइफ में मैं ये वाले Boiled समोसे बना रही हूँ। और सच मानिए इतने ज़्यादा लाजवाब बने थे ना कि अगर आप मेरे से कंपैरिजन पूछे तो मैं कहूँगी फ्राइड समोसों से ज़्यादा टेस्टी ये वाले समोसे हैं। एक तो ये हेल्दी भी हैं और साथ में बहुत ही मज़ेदार यूनिक टेस्ट वाले। तो देखिए जी, दूसरी वाली शेप में सेम तरीके से आपको दिखा रही हूँ रिपीट करके, तो आप नोट कर लीजिएगा। और साथ साथ में मैं आपको बता दूं कि इनका टेस्ट इतना लाजवाब है ना कि ना केवल फ्राइड समोसे बल्कि तंदूरी मोमोज, टिक्की, यहाँ तक कि तंदूरी चिकन जो होता है ना, उन सबको ये करने वाला है भाई फेल। क्योंकि भाई मैंने बना करके देखा और इतना अमेजिंग रेसिपी है ना कि शायद ही मैं आपको उसका टेस्ट तब तक नहीं बता पाऊंगी जब तक आप खुद फॉलो करके इस रेसिपी को नहीं बनाएंगे। और इतनी सिंपल है भाई, हेल्दी भी है, तो भला क्यों ना बनाएं, आप भी इसे बना सकते हैं। क्योंकि फ्राइड तो काफ़ी लोग नहीं खाते ना, ये सोच के कि भी तेल देखिए वो हार्मफुल होता है अगर हम ज़्यादा लें। और जैसे कि मैं आपसे खुद क्या कहूँ, मैं तो खुद फ्राइड चीज़ें अवॉइड करती हूँ, भले मैं बनाती हूँ यहाँ पर वीडियो में आप सभी के लिए, लेकिन मैं खुद फ्राइड ज़्यादा पसंद नहीं करती। तो ये वाले समोसे तो भाई मैंने भी बड़े मज़े से दबा करके खाए, क्योंकि भाई ना तो ये हैवी हैं और ना ही अनहेल्दी हैं। तो देखिए जी, मैं यहाँ पर आपको शेप दिखा रही हूँ। मैंने दो समोसे बना करके आपको शेप दिखा दी है और अब मैं बनाऊंगी छः समोसे, क्योंकि मैंने तो बनाने हैं बारह से ज़्यादा, लेकिन मैं फिलहाल आपको छः समोसे की रेसिपी ही दिखाऊंगी। तो गैस के ऊपर मैंने रखी हुई है कढ़ाई और यहाँ पर रखा हुआ है ढेर सारा पानी, जैसे कि आपको सामने दिखाई दे रहा है, और पानी भी हो चुका है तेज गर्म। तो अब हम क्या करेंगे भाई, अपने इस मज़ेदार समोसे को, यानी सारे समोसों को हम एक एक करके डिप कर देंगे इस कढ़ाई के पानी में। है ना कितनी यूनिक सी मज़ेदार रेसिपी। सच मानिए पूरी रात मैं सोचती रही, जब सुबह उठी ना तो सबसे पहले मैंने ये रेसिपी ट्राई करी, क्योंकि मुझे ना एकदम एक्साइटमेंट होती है कि भाई जब मैं कोई रेसिपी सोच रही हूँ तो उसे बना करके तो देखूँ। और जब मैंने बनाई तो मैं आपको बता नहीं सकती, मैं इतनी खुश हुई, इतनी खुश हुई कि जब सारे फैमिली मेम्बर्स ने खा करके तारीफ़ की ना और भी मांगे, तो मुझे लगा भाई वाह, तो मज़ा आ गया, एकदम मज़ेदार एक रेसिपी मैंने इन्वेंट की है। तो भाई मैंने क्या किया, अभी यहाँ पर कढ़ाई में एक एक करके छः के छः समोसे कर लिए हैं ऐड। और अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर फ्लेम को कर देंगे हाई, और हाई फ्लेम में इन्हें उबलने देंगे नेक्स्ट छः मिनट तक। ठीक तीन मिनट बाद मैं इन्हें पलट रही हूँ, यानी तीन मिनट एक साइड से हम इन्हें पकने देंगे और तीन मिनट दूसरे साइड से, और बस इतना ही काफी है, क्योंकि भाई सिर्फ छह मिनट यानी इतनी ही देर में हमारी फर्स्ट क्लास की जो कवरिंग है ये हो जाएगी कुक। तो ये देखिए जी, यहाँ पर पूरे छः मिनट हो चुके हैं इन्हें उबलते हुए पानी के अंदर, और अब मैं बिल्कुल जेंटल तरीके से एक एक करके इन्हें निकालूंगी। बहुत ही आराम से निकालना है ताकि ये टूटे ना भाई, वरना सारी रेसिपी हो जाएगी खराब। तो ये देखिए, वाह कितने ज़्यादा मज़ेदार लग रहे हैं ना, लग रहा है कि हमने पानी में उबाला है इन्हें। पानी में उबाल करके हमने समोसों को तो एक तरीके से तैयार कर ही लिया है। अब हमने देनी है इन्हें फाइनल टच, ताकि ये बने एकदम मज़ेदार और भाई कर दे हर तरह के स्नैक्स को फेल।
तो ये देखिए जी, मैं नज़दीक से दिखा रही हूँ छः के छः समोसे लुक वाइज कितने सुंदर लग रहे हैं ना अभी से। तो यहाँ पर मैंने ले लिया एक पैन और पैन में मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा तेल। आप देख सकते हैं कि मैंने कितना तेल लिया है, बस थोड़ा सा ही लेंगे हम और तेल को होने देंगे गर्म। और जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा तो अब हम क्या करेंगे, एक एक करके यहाँ पर समोसों को अच्छे से इसी तेल में कोट करेंगे। जैसे देखिए मैं यहाँ पर हिला हिला के कर रही हूँ ना, अल्टा पलटा करके सेम इसी तरीके से, क्योंकि बहुत ज़्यादा हमने तेल तो लिया ही नहीं है और भाई लेना भी नहीं है, क्योंकि हम बनाने वाले हैं बिल्कुल यूनिक तरीके से एकदम मज़ेदार और हेल्दी समोसे। तो ये देखिए अलट पलट करके मैं तेल लगा रही हूँ और इन्हें सेक रही हूँ। और भाई सेकना भी है, सारा काम यहाँ पर है मज़े का, वो है सेकने का। तो आप क्या करेंगे, अलट पलट भी करेंगे समोसों को और आड़ा तिरछा भी करेंगे ताकि चारों तरफ से वो अच्छे से सिक जाएं। फ्लेम को रखेंगे मीडियम टू हाई, क्योंकि भाई यहाँ पर सब कुछ ऑलरेडी कुकड है, आउटर जो इनकी कवरिंग है वो भी और अंदर की स्टफिंग भी। तो ये देखिए मैं अलट पलट करके इन्हें अच्छे से सेक रही हूँ। इसीलिए हमने आटे में मोयन डाला था ताकि जो कवरिंग है वो बने एकदम खस्ता करारी। और जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में कहा था कि भाई मैं टेस्ट से कोई भी कंप्रोमाइज़ नहीं करती, टेस्ट को कम नहीं होने दूंगी। हालांकि मैं उसके टेस्ट को बढ़ा जरूर दूंगी, वरना वो रेसिपी मैं बनाऊंगी नहीं जिसमें टेस्ट ना आए। तो देखिए जी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितने सुंदर तरीके से जो हमने है शैलो फ्राई कर लिया इन समोसों को। और देखिए लुक वाइज वाओ लग रहा है ना एकदम मस्त। और भाई कितना तेल लिया हमने, थोड़ा सा तो लिया, इससे ज्यादा तेल में तो हम दाल छोंकते हैं, है ना। तो देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ना समोसे। तो भाई हम क्या करेंगे, इन सारे समोसों को यानी एक एक करके जो छह समोसे हैं जिन्हें कि हमने अच्छे से कर लिया शैलो फ्राई, इन्हें निकाल लेंगे एक प्लेट में, क्योंकि अब हमने देना है इन्हें मज़ेदार तंदूरी टच। ये देखिए जी, तो इसी पैन में हम बिना तेल ऐड किए यहाँ पर ऐड कर रहे हैं लगभग एक चम्मच ये हैं सरसों के दाने, जो छोटे वाले बारीक दाने होते हैं ना वो मैंने ऐड किए हैं। और बिना तेल ऐड किए ये अच्छे से तड़क रहे हैं, कोई ज़रूरत नहीं है इन्हें तेल की, बस हम दो चार बूंद अभी तेल मिलाने वाले हैं। वो किस लिए, क्योंकि मैं ले रही हूँ यहाँ पर भाई एक डंडी पूरी की पूरी कड़ी पत्ते की। तो कड़ी पत्तों को मैंने अच्छे से धो लिया था और हाथ से टुकड़े करके यानी क्रश करके मैं कर रही हूँ ऐड। और अब हम तीन चार बूंद यहाँ पर ले लेंगे तेल, ताकि कड़ी पत्ते जो है वो करारे से हो जाएं भाई फ्राई होके, तभी तो मजा आएगा ना। तो देखिए जी इन दोनों चीज़ों को हार्डली दो मिनट लो फ्लेम में मैंने कर लिया है अच्छे से फ्राई। और अब मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पर मेयोनीज। तो मेयोनीज देखिए जी मैं यहाँ पर ले लिया मैंने दो चम्मच भर भर के, और सेम इतना ही मैं ले रही हूँ टमाटो सॉस। और इनकेस अगर हमें ये लगेगा कि इनकी क्वांटिटी कम है सॉस में तो फिर से हम दोबारा से मिला लेंगे इन दोनों चीज़ों को ऊपर से, है ना। तो जी इन सारे इंग्रेडिएंट्स को मैंने अच्छे से कर लिया मिक्स और फ्लेम है एकदम लो। अब मैं ऐड करने वाली हूँ यहाँ पर थोड़े से मसाले। थोड़ा सा देखिए मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच से भी कम है नमक, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा यहाँ पर धनिया पाउडर, उतना ही यहाँ पर सब्जी मसाला है थोड़ा सा, और साथ में थोड़ा ही मैं मिला रही हूँ यहाँ पर किचन किंग। और बस जी लो फ्लेम में अच्छे से हम यहाँ पर 30 सेकंड तक इन सारी चीज़ों को यानी इंग्रेडिएंट्स को कर लेंगे मिक्स।
और अब मैं यहाँ पर जैसे कि मुझे लग रहा है सॉस की क्वांटिटी है कम, जबकि समोसे हैं छः और उनका साइज़ भी अच्छा खासा बड़ा है, तो मैंने इसलिए मेयोनीज और टोमेटो सॉस और भी ऐड कर लिया। तो बस जी यहाँ फर्स्ट क्लास ये हो गई हमारी सॉस तैयार। तो फ्लेम को रखेंगे एकदम लो और एक एक करके हम यहाँ पर समोसों को इस तरीके से कोट करते जाएंगे इस सॉस में। और ये लीजिए जी, वाओ, इतनी मज़ेदार रेसिपी और ये सॉस इतनी टेस्टी है ना, मैं आपको बता नहीं सकती कि क्या खुशबू आ रही है इसमें सरसों के दानों की, कड़ी पत्ते की। आपने अगर सेम तरीके से फॉलो करके बनाया ना तो सच मानिए आप मेरी तो तारीफ करेंगे ही करेंगे, लेकिन आप इतना खुश होंगे ना, क्योंकि जब आप बना करके खिलाएंगे जिसको भी अपने फैमिली मेम्बर्स को, गेस्ट को या फ्रेंड्स को, तो वो आपकी तारीफ करते थकेंगे नहीं और बेझिझक हर कोई इन समोसों को जितना मर्जी चाहे पेट भर के खा सकता है, क्योंकि भाई डीप फ्राई है नहीं ना। और अब देखिए जी यहाँ पर इन समोसों को, वाओ, लग रहे हैं ना एकदम मस्त। तो भाई यहाँ पर हमने सॉस के साथ इन सारे के सारे समोसों को अच्छे से कर लिया कोट और मैंने गैस को भी कर लिया बंद। और ये देखिए जी मैं दिखाती हूँ आपको नज़दीक से, वाओ, लग रहे हैं ना लुक वाइज एकदम मज़ेदार। और इनका जो आउटर शेल है यानी कि जो कवरिंग है वो देखिए कितनी मस्त बनी है, एकदम करारी, क्योंकि हमने इन्हें शैलो फ्राई किया था इसलिए ये भी बहुत ही मज़ेदार बनी है। और सच मानिए इतना मज़ेदार टेस्ट है ना कि बस मैं जितना तारीफ करूं उतनी कम है। और ये लीजिए जी, अब यहाँ पर हमने कर लिया अपने मज़ेदार समोसों को सर्व, जिन्हें कि हमने बनाया बिना तले यानी पानी में उबाल करके और दिया है उन्हें मसाले से फ्राई करके एक तंदूरी टच। और देखिए मैं आपको ना नज़दीक से फिर से दिखाती हूँ यहाँ पर, वाओ, भले ही वीडियो बड़ा हो गया है लेकिन सच मानिए ये बिल्कुल वर्थ वाला वीडियो है, यानी डिजर्व करता है, इतनी तो लंबाई इस वीडियो की होनी चाहिए भाई। और यहाँ पर मैं आपको कट करके भी दिखा रही हूँ, क्योंकि भाई अगर मैं शॉर्टकट में वीडियो आपको दिखाऊं जबकि वो वीडियो डिटेल में दिखाना बहुत जरूरी हो, फिर तो मजा नहीं आएगा ना। यहाँ तक कि मुझको खुद को भी अच्छा नहीं लगेगा कि मैंने किस तरीके से ये वीडियो अपलोड किया है, ये तो कंप्लीट नहीं है। तो खैर देखिए जी मैंने कर लिया यहाँ पर समोसे को कट और लग रहा है ये कितना ज्यादा मजेदार। और भाई हमसे तो रुका नहीं जा रहा है तो हम तो लगे हैं इसे खाने। और ये देखिए मैं आपको फिर से नजदीक से दिखा रही हूँ इसकी स्टफिंग। ये देखिए वाओ, कितनी मजेदार एकदम, इतनी ढेर सारी स्टफिंग है। और आउटर इसकी कवरिंग देखिए लग रही है ना एकदम मस्त। तो चलिए जी उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा आज का ये वीडियो जिसमें कि हमने समोसों को बनाया बिना तले उबाल करके और दिया है एक मज़ेदार तंदूरी टच, आपको जरूर पसंद आया होगा। और अगर आया हो तो मेरी इस रेसिपी को एक बार आप भी जरूर जरूर ट्राई कीजिएगा, वरना आपको कैसे पता चलेगा भाई इसके टेस्ट का, सिर्फ मेरे बोलने से तो कुछ नहीं होगा ना। तो चलिए जी फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.
तो आज का ये मेरा वीडियो आप सभी को कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और हाँ, अगर मेरे इस चैनल पर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। तो चलिए आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।